नमस्कार माश्टर शेक रूपाली में आपका स्वागत है तो आज हम बनाएंगे एक महाराश्ट्रेंड रेसिपी सुरुडिची वड़ी तो इसमें क्या-क्या लगता है हम देखते हैं तो मैंने लिया है एक कटोरी बेसन इस कटोरी से मैंने ये बेसन लिया है फिर इसी कटोरी से मैंने लिया है दुही और एक चमच मेदा ए अद्रक और मिर्च जीरा इसका मैंने दरदरा पेश्ट बना के ले लिया है ए नारियल है आप सुखा या गीला कौन सा भी नारियल इस् जीरा, सरसो, थोड़ी सी हीन, हल्दी, मीठा निम और ये सफेद ती तो हमें अब क्या करना है देखते हैं तो सबसे पहले हमें बेशन डाल देते हैं बावल में एक कटरी है मेदा एक चमश, मेदा आप जरूर डालिए तो फिर आपकी वड़ी तूटेगी नहीं तो एक ही चमश आप मेदा डालिए इसमें उसके बादें मिर्चोर अद्रक का थेसा अब इसमें मसाले में थोड़े डालूंगी हीन थोड़ी सी हल्दी और एक दहीं अब जो कटरी मैंने बेसं के लिए इस्तेमाल की थी इसी से मैंने नाप के दही लिया था अब उसी कटरी से पानी एक कटरी तो एना पर ध्यान में रखिए पहले इसे मिक्स कर लीते हैं इसकी कोई भी गुठलिया मत रहने दीजें यह मैंने मिक्स कर लिया है अब इसमें में नमक डालती हूं साद अनुसर नमक फिर इसे मिक्स कीजें जो घोल बनाया है इसे अब छान लेते हैं आप जरूर चानिए कभी भी जब आप सुरूर के वड़ी बनाते हैं तो यह गोल को जरूर चानिए नहीं तो यह तूट जाएगी क्योंकि इसमें हमने अद्रक और जो मिर्च डाली है दरदरा पीसके वह बीच में आएगी तो वड़ी टूट जाएगी इसलिए चानने की प्रसेसा द्यान में रखिए तो थोड़ा थोड़ा लेके इसे चान लीजे तो यह जीरा सब उपर आ जाएगा और इसका स्वात भी इसमें निकल आया है देखिए कैसे मेर्च और अद्रक उपर निकल आया है और इस स्मूथ पेश्ट हमें निल गया है तो अब आगे देखते है क्या करना है आप कूकर लीजे इसमें तोड़ा पानी डालिये और उसमें गोल रख देना है और ध्यान रखिए हमें जो फ्लेम में मीडिम ही रखनी है हाइज प्रेम पर इस से बिल्कुल मघ बनाई है और इसे थीन सीटी लगहानी तो इस इस अब ढग लेते हैं तीन सीटी हो गई है अब मैं गैस बंग कर देती हूं लेकिन इसे तुरंथ मत खोलिए दस मिनिट बाद ही आप इससे खोलिए तो इसे थंडा होने देते हैं 10 मिनित बाद इसे निकाल दिया इसे आप तुरंट मिक्स कीजिए इसकी कोई भी गुठलिया मत होने दीजिए और एक प्लेट को एक या दो भी भूंदा तेल लगा दीजिए और इसे ऐसे डालके गरम है वह हो थी तो यह ऐसे फैला दीजिए बहुती जल्दी इसे करना है आराम से मत कीजिए नहीं तो आपकी वड़ी बनेगी नहीं तो यह ऐसे सभी तरफ प्लेट को फैला दीजिए इसे मैं इसे फैला देती हूँ ए देखिए दो प्लेट में मैंने इसे फैला दिया है अब इसमें हम नारियल डाल देते हैं आप थोड़ा सा धनिया भी डाल सकते हैं कि दो इसमें में फैला दीती हुए इसे ऐसे काट लेते हैं और यह पूरा एक कर दिया अब थोड़ा इसे ऐसे उठा दीजिए यह दिखिए धीरे से और इसका ऐसे रोल बना दीजिए तो इसी तर हमें सब रोल तैयार कर लेती हूँ यह दिखिए कितने प्यारे रोल बन रहे है इसके यह रोल बनके तैयार है अभी इस पर थोड़ा सा हम नार्यल ऐसे डाल देते हैं उपर से और फिर इसका जो तड़का है और तैयार कर लेते हैं तो तेल एक चमच मैंने घरम कर लिया है इसमें मैं डाल देती हूँ एक जीरा थोड़ी सी सरसों मीठाली और सफेद तील गैस बन कर दिजा फिर सफेद तील डालेए इसके साथ डालूनी में थोड़ी सी हिंग अब ये तड़का तैयार हो गया है तो इसे अब वड़ी पे डाल देते हैं सभी पेसे फेला दीजिए तो ये सुरुई की वड़ी बन के तैयार है ये टेस्ट में थोड़ी बहुत खांडवी के जैसे लगती है तो अगर आपको रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो इसे प्लीज बनाईए खाईए और हां मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद